चलिए अब देखते हैं Unit Cells के टाइप कि यूनिट सेल कितने टाइप की होती है। सबसे पहले हमने Unit Cells को क्लासिफाई किया है डिफरेंट डिफरेंट शेप्स के बेसिस पर, और ये डिफरेंट डिफरेंट शेप्स हमें थ्री डी में Unit Cells के जो पैरामीटर्स हैं एबीसी और अल्फा बीटा गामा, इनकी वैल्यूज को बदलने से मिलती हैं। इसके अलावा हमने Unit Cells को पार्टिकल्स की पोजीशन के आधार पर भी क्लासिफाई किया है। मतलब पार्टिकल्स यूनिट सेल पर कहीं भी प्रेजेंट हो सकते हैं, एजेस पर, एजेस के सेंटर पर, फेस के सेंटर पर या फिर डायगोनल पर, कहीं पर भी। और पार्टिकल्स की इस प्रकार अलग-अलग पोजीशंस के आधार पर हमने उनको क्लासिफाई किया है। अब सबसे पहले बात करते हैं कि डिफरेंट शेप्स के आधार पर हमने Unit Cells को कितने टाइप्स में बांटा है। सबसे पहला यूनिट सेल है क्यूबिक यूनिट सेल, दूसरा यूनिट सेल है टेट्रागोनल, तीसरा यूनिट सेल है ऑर्थोरोम्बिक, चौथा यूनिट सेल है हेक्सागोनल, पांचवा यूनिट सेल है रोम्बोहेड्रल, छठा यूनिट सेल है मोनोक्लिनिक और सातवां यूनिट सेल है ट्राइक्लिनिक। सबसे पहले देखते हैं क्यूबिक यूनिट सेल। जैसा कि आप डायग्राम में देख पा रहे हो, क्यूबिक यूनिट सेल में साइड्स ए बी सी बराबर होती हैं, व उनके बीच के एंगल अल्फा बीटा गामा भी बराबर होते हैं और इन तीनों एंगल्स की वैल्यू 90 डिग्री के बराबर होती है। इसके कुछ एग्जाम्पल हैं NaCl, जिंक ब्लेंड और कॉपर। टेट्रागोनल यूनिट सेल में साइड्स ए और बी तो बराबर होती हैं, लेकिन साइड सी इनके बराबर लेंथ की नहीं होती है। लेकिन तीनों एंगल्स जो हैं अल्फा बीटा और गामा वो बराबर होते हैं और 90 डिग्री के होते हैं। इस प्रकार की Unit Cells जिन सॉलिड्स में पाई जाती है उसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं व्हाइट टिन, SnO2, TiO2 और calcium sulphate etcetera. Orthorhombic unit cell में तीनों साइड्स अलग-अलग लेंथ की होती हैं, मतलब ए, बी और सी की जो वैल्यू है वो डिफरेंट डिफरेंट होती है, लेकिन तीनों एंगल्स बराबर होते हैं और उनकी वैल्यू 90 डिग्री के होती है। फॉर एग्जाम्पल रॉम्बिक सल्फर, KNO3 और BaSO4।
हेक्सागोनल यूनिट सेल में साइड्स ए और बी तो बराबर होती हैं, लेकिन साइड सी इनके बराबर लेंथ की नहीं होती है। और एंगल्स की बात करें तो अल्फा और बीटा बराबर होते हैं और उनकी वैल्यू भी 90 डिग्री होती है, लेकिन जो तीसरा एंगल है गामा, वो इनसे अलग होता है और उसकी वैल्यू 120 डिग्री के बराबर होती है। For examples graphite, ZnO etcetera. Rhombohedral में तीनों साइड्स बराबर होती हैं, मतलब ए, बी और सी तीनों की वैल्यू सेम होती है और एंगल्स भी बराबर होते हैं, लेकिन वो तीनों एंगल्स की वैल्यू 90 डिग्री के बराबर नहीं होती है। मतलब तीनों में से कोई भी एंगल 90 डिग्री की वैल्यू नहीं ले सकता है। फॉर एग्जाम्पल कैल्साइट और सिनेबार। मोनोक्लिनिक यूनिट सेल में तीनों साइड्स अलग-अलग लेंथ की होती हैं, लेकिन अगर एंगल्स की बात करें तो अल्फा और गामा 90 डिग्री के होते हैं, लेकिन बीटा 90 डिग्री का नहीं होता है। मतलब अल्फा और गामा की वैल्यू सेम होती है, जबकि बीटा इनसे अलग होता है। For example monoclinic sulphur etcetera. And last में ट्राइक्लिनिक यूनिट सेल में तीनों साइड्स की लेंथ अलग-अलग होती है और तीनों एंगल्स भी अलग-अलग होते हैं और तीनों में से कोई भी एंगल 90 डिग्री के बराबर नहीं होता है। For example potassium dichromate. तो अब तक हमने शेप्स के आधार पर Unit Cells का क्लासिफिकेशन पढ़ लिया है। अब हम पार्टिकल्स की पोजीशन के आधार पर Unit Cells का क्लासिफिकेशन देखते हैं। पार्टिकल्स की पोजीशन के आधार पर Unit Cells दो तरह की होती है, प्रिमिटिव यूनिट सेल और centred unit cell. Centred unit cell further तीन टाइप्स की होती है, body centred, face centred and end centred. सबसे पहले पढ़ते हैं प्रिमिटिव यूनिट सेल के बारे में। ये वे Unit Cells होती हैं जिनमें जितने भी Unit Cells के पार्टिकल्स हैं, जो कि हमने एटम एज्यूम किए हैं, वे सभी Unit Cells में केवल कॉर्नर्स पर ही प्रेजेंट होते हैं, इसके अलावा कहीं पर भी प्रेजेंट नहीं होते हैं। उन सेल्स को हम प्रिमिटिव Unit Cells बोलते हैं। जैसा कि आप इस ओपन स्ट्रक्चर में देख भी सकते हैं कि जो पार्टिकल्स हैं या एटम्स हैं वो केवल यूनिट सेल के कॉर्नर्स पर ही प्रेजेंट हैं। अगर हम इसकी स्पेस फिलिंग स्ट्रक्चर को देखें तो हमें दिखेगा कि सारे एटम्स एकदम पास-पास एक दूसरे से चिपके हुए हैं। अगर हम इसमें एटम्स का एक्चुअल पोर्शन देखें तो वो कुछ इस प्रकार दिखाई देगा कि हर एटम का कुछ ही पोर्शन Unit Cells के कॉर्नर्स पर दिखाई देगा।
सेंटर्ड Unit Cells वो सेल्स होती हैं जिनमें एक या एक से ज्यादा पार्टिकल्स यूनिट सेल की कॉर्नर पोजीशंस के अलावा और कहीं भी प्रेजेंट हों। मतलब कम से कम एक पार्टिकल जो कि हमने एटम एज्यूम किया हुआ है वो या तो यूनिट सेल के सेंटर पर या एजेस के सेंटर पर या यूनिट सेल के फेस पर प्रेजेंट होना चाहिए, तथा इसके अलावा कॉर्नर्स पर भी एटम्स प्रेजेंट हो सकते हैं। उस प्रकार की सेल्स को हम सेंटर्ड Unit Cells में रखेंगे। चलिए सेंटर्ड में अब सबसे पहले बॉडी सेंटर्ड यूनिट सेल, जिसे बीसीसी भी कहते हैं, उसे पढ़ते हैं। इस यूनिट सेल में पार्टिकल जो हमने एटम माना हुआ है यूनिट सेल के एकदम ठीक सेंटर पर प्रेजेंट होता है और चार एटम इसके चारों कॉर्नर्स पर प्रेजेंट होते हैं। यहां इसकी ओपन स्ट्रक्चर दिखाई गई है। अब इसकी स्पेस फिलिंग स्ट्रक्चर को ध्यान से देखिए। आप देखेंगे कि इसमें कॉर्नर्स के सारे एटम्स ने सेंटर पर प्रेजेंट एटम्स को टच किया हुआ है। अब आप इस यूनिट सेल में प्रेजेंट एटम्स का एक्चुअल पोर्शन देख सकते हो, जिसमें एक पूरा एटम इस सेल के एकदम ठीक सेंटर पर प्रेजेंट है और बाकी के आठ एटम्स का कुछ ही पोर्शन यूनिट सेल के कॉर्नर पर प्रेजेंट है। फेस सेंटर्ड यूनिट सेल में एटम्स सभी कॉर्नर्स पर प्रेजेंट होते हैं तथा साथ में क्यूब के सभी फेसेस के सेंटर्स पर भी प्रेजेंट होते हैं, जैसा कि आप यहां इसकी ओपन स्ट्रक्चर में देख भी सकते हैं। यहां इसकी स्पेस फिलिंग स्ट्रक्चर भी दिखाई गई है, जिसमें आप साफ देख सकते हैं कि एक फेस के सभी एटम्स एक दूसरे को आपस में टच कर रहे हैं। अगर एक यूनिट सेल में प्रत्येक एटम का एक्चुअल पोर्शन देखें तो वो कुछ इस प्रकार दिखेगा। कॉर्नर्स और फेस सेंटर्स पर प्रेजेंट एटम्स का कुछ पोर्शन ही एक यूनिट सेल में प्रेजेंट होता है। अगर एंड सेंटर्ड Unit Cells की बात करें तो इनमें सभी कॉर्नर्स पर तो एटम प्रेजेंट ही होते हैं, उसके साथ-साथ एक-एक एटम किन्हीं भी दो अपोजिट फेसेस के सेंटर्स पर प्रेजेंट होता है। यहाँ इसकी एक ओपन स्ट्रक्चर भी दिखाई गई है।